Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. Today we are going to discuss about the significance of concept of revenue in price analysis. मतलब क्या है कि प्राइस में कैसे आपका जो कंसेप्ट है Revenue वाला उसकी importance है। देखो कि प्राइस के अकॉर्डिंग ही जो Revenue है वो डिस्कस किया जाता है, क्योंकि जो आपकी एवरेज Revenue है, Average cost है, वही आपको बताती है कि Profit होगा, लॉस होगा या प्राइस के अकॉर्डिंग आपका टोटल Revenue कितना चेंज आ रहा है। तो वो हम पढ़ेंगे इस लेक्चर में। सबसे पहले जो importance है वो है आपकी Change in price. अगर प्राइस में कुछ चेंज आ जाता है, it is from the total revenue. जो आपका कंसेप्ट है टोटल Revenue वाला, दैट अ फर्म लर्न्स कि फर्म को ना टोटल Revenue से पता लग जाता है कि उसको Profit होने वाला है या फिर लॉस होने वाला है। मतलब अपने प्राइस को कम या ज़्यादा करके उसके जो टोटल Revenue है उस पर क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है। तो यहाँ से हमारा जो शुरू होता है, इफ़ टोटल Revenue इंक्रीज, अगर हमारा क्या है ये टोटल Revenue बढ़ता है by lowering the price, price को कम करने से, प्राइस को कम करने से अगर अगर Revenue बढ़ता है, इसका मतलब क्या है, इलास्टिक डिमांड है कि लोग क्या है कम प्राइस पे ज़्यादा सामान खरीदना पसंद करते हैं, इलास्टिक डिमांड चल रही है, इलास्टिक डिमांड है तो क्या हो जाएगा, profitable to lower the same, ठीक है ना। हम क्या करेंगे, प्राइस को कम रखना ही पसंद करेंगे क्योंकि वो हमें Profit देगा। ऑन द कॉन्ट्रेरी अगर टोटल Revenue देखो बढ़ता है by raising the price, price को बढ़ाने से भी टोटल Revenue बढ़ गया, मतलब प्राइस के इंक्रीज आने से डिमांड में कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे डिमांड इनइलास्टिक है और तब क्या करेंगे हम, प्राइस को ज़्यादा ही रखेंगे, क्योंकि ये एक सिस्टम हो जाता है मोनोपोली वाला कि आप प्राइस को कम या ज़्यादा करो, डिमांड पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, तो वो प्रॉफिटेबल हो जाएगा। और अगर देखो प्राइस का कोई इफेक्ट पड़ ही नहीं रहा है टोटल Revenue पे, तो फर्म या तो रेज करे या लोअर करे, वो उस पर डिपेंड करता है कि वो प्राइस को कैसा रखना चाहती है। तो सबसे पहला significance क्या है, Change in price. प्राइस के चेंज आने से टोटल Revenue में क्या फ़र्क पड़ रहा है वो देखा जाता है। उस अकॉर्डिंग हम लोग प्राइस को क्या है चेंज करवाते हैं, डिस्कस करते हैं कि प्राइस को बढ़ाया जाए या कम किया जाए अपना Revenue को पाने के लिए। तो ये आपका पहला था। Second is condition of equilibrium. अब Equilibrium की कंडीशन कहाँ पर पाई जाती है? अब यहाँ पे बात की गई है concept of marginal revenue help करता है एक फर्म को to know the condition of equilibrium की कंडीशन। और Equilibrium की कंडीशन कौन सी होती है? मैक्सिमम Profit वाली कंडीशन। एक फर्म Equilibrium में होती है when it produce the goods up to a point, तब तक वो गुड्स का प्रोड्यूस करवाएगी जब तक क्या होगा, marginal revenue will be equal to marginal cost, जब तक हमें ये चीज़ नहीं मिल जाती।
जब तक ये चीज़ नहीं मिल जाती हम प्रोड्यूस करवाते रहेंगे गुड को। तो ये भी हमें किससे पता लगता है? टोटल Revenue वाले कंसेप्ट से कि कहाँ तक हमें गुड्स को प्रोड्यूस करवाना है, Equilibrium पॉइंट कहाँ तक लेकर आना है। Last point is estimate of profit and loss. Profit and loss का एस्टिमेशन कैसे निकाला जाता है? अ फर्म मेक, अ फर्म देखो यहाँ पे आ गया एवरेज Revenue की बात, वहाँ पे मार्जिनल Revenue की बात की, इसमें एवरेज, एवरेज Revenue की, to calculate profit and loss. अब देखो एवरेज Revenue मतलब Revenue पर यूनिट, Revenue आपको ज़्यादा मिल रहा है कॉस्ट से, तो मतलब क्या है, प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है। A firm will earn super normal profit, ये तो बात होगी सुपर नॉर्मल वाली। अब एवरेज Revenue अगर कम है, मतलब मनी मुझे कम रिसीव हो रही है, कॉस्ट मुझे ज़्यादा पड़ रही है, तो क्या होगा, लॉस ही होगा ना, ये चीज़ आ गई। अगर एवरेज Revenue इक्वल ही हो जाए Average cost के, तो इसका मतलब ना ही लॉस ना ही गेन, मुझे क्या मिल रहे हैं, नॉर्मल प्रॉफिट मिल रहा है। तो ये तीनों के तीनों कंसेप्ट देख लो। पहला Change in Price था, सिर्फ प्राइस को डिस्कस किया गया, फिर मार्जिनल Revenue को, फिर एवरेज Revenue को, मतलब ये सारा कुछ क्या है, प्राइस को एनालाइज कराने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है ये कंसेप्ट टोटल Revenue वाला, इसीलिए इसकी क्या है significance मानी जाती है Price analysis में। तो ये आपका टॉपिक था छोटा सा, आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.